हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको राजस्थान सरकार की तरफ से चलाई गई एक नई स्कीम के बारे में बताने वाला हूं, जिसके अंतर्गत एक जो सरकारी बोली लगेगी और वहां पर आप सस्ते आवास खरीद सकते हैं। इसे बुधवार नीलामी उत्सव का नाम दिया है, जिसके तहत आप हर सोमवार सुबह 10 बजे से इसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा और बुधवार को साढ़े चार बजे ऑनलाइन इसके एक तरीके से रिजल्ट्स निकाले जाएंगे। और उसके लिए आपको जहां पर अप्लाई करना है, किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या पूरा प्रोसेस है, वो मैं आपको बता दूंगा। इस योजना के अंदर जयपुर सहित, जयपुर के अलावा यानी कि टोटल राजस्थान के अंदर 39 यानी उनतालीस ऐसे शहर हैं जिनमें ये स्कीम निकाली गई है, जहां पर आपको काफ़ी रीज़नेबल प्राइस पर या यूँ कहिए पचास प्रतिशत तक की छूट पर किस्तों में घर उपलब्ध कराने का राजस्थान सरकार का एक तरीके से इरादा है। और ये जो किस्तें होंगी ये तेरह साल की होंगी, तेरह साल तक चलेंगी और एक सौ छप्पन टोटल ये किस्त होंगी। और 8 जून यानी आज से ही ये प्रक्रिया शुरू की गई है। तो मैं आपको बता देता हूँ कहाँ पर जाकर आप एज अ Bidder यानी कि अगर आप बोली लगाना चाहते हैं तो कहाँ पर आप जाकर खुद को रजिस्टर करा सकते हैं, साथ ही साथ क्या उसका पूरा प्रोसेस रहेगा। तो सबसे पहले आपको जो काम करना है वो आपको यहाँ पर राजस्थान हाउसिंग बोर्ड की वेबसाइट है, मैं उसका लिंक भी यूआरएल में दे दूंगा। आपको राजस्थान हाउसिंग बोर्ड की जो एक वेबसाइट है वहाँ पर जाना है। वहाँ पर जाकर आपको क्लिक here for registration, आप ये देख सकते हैं बुधवार नीलामी उत्सव e bid submission, helpline number भी दिए गए हैं और एक मोबाइल नंबर भी यहाँ पर है, जो जहाँ पर आप अगर ज़्यादा जानकारी जान पाना चाहते हैं तो ले सकते हैं। क्लिक here for registration पर आपको क्लिक करना है। अब क्योंकि ये एक ई बिड है यानी ई ऑक्शन है, ऑनलाइन ही इसके बोली लगेगी, तो सबसे पहले आपको Bidder registration कराना है। यानी कि आप अगर बिड लगाना चाहते हैं या किसी भी प्रॉपर्टी को या यहाँ पर कोई भी घर आप खरीदना चाहते हैं तो सबसे पहला काम जो आपको करना है वो आपको करना है एज अ Bidder registration, खुद को Bidder रजिस्टर कराना है। तो उसके लिए आपको कुछ तीन सौ चार सौ रुपये की फ़ीस है, तीन सौ बावन या बयालीस रुपये, वो एग्जैक्टली मैं आपको इसमें देखकर बता दूंगा, वो फीस आपको पे करनी होगी। उसके बाद आप आ, किसी भी प्रॉपर्टी पर यहाँ आप देख सकते हैं लाइव, यानी कि कितने प्रॉपर्टी अभी लाइव हैं ये आप देख सकते हैं। E submission for sale of property R H B M P Nagar Bikaner में है, चित्तौड़गढ़ में है, इस तरीके से, और कितना समय उसके लिए बचा हुआ है। और इवेंट नोटिस में जाकर आपको उस प्रॉपर्टी से रिलेटेड, उस इवेंट से रिलेटेड, उस बिड से यानी कि जो बिड है उससे रिलेटेड आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। जैसे flat number one A fifty seven, fifty six और कितना एरिया है और कितने परसेंट डिस्काउंट वो मिल रहा है, मिनिमम बिड प्राइस क्या है, ये सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो किसी भी लाइव बिड यानी कि कोई भी प्रॉपर्टी जो अवेलेबल है ऑक्शन के लिए, नीलामी के लिए, उस पर जाने से पहले आपको जो सबसे पहला काम करना है वो करना है Bidder registration. उसके लिए आपको Bidder registration पर क्लिक करना है।
Bidder registration पर क्लिक करने के लिए आपको अपना ईमेल आईडी देना होगा, अपना पासवर्ड आप कुछ भी रख सकते हैं और यूज़र टाइप में आप इंडिविजुअल हैं, प्रोपराइटर हैं, आप कोई कंपनी है, कोऑपरेटिव सोसाइटी, पब्लिक ट्रस्ट भी यहाँ पर रजिस्टर करा सकते हैं। और उसके बाद आपको अपना, अगर आप कंपनी है तो जीएसटीएन नंबर देना होगा। अगर आप इंडिविजुअल हैं, यूज़र टाइप अगर आप इंडिविजुअल सेलेक्ट करते हैं, अपना पता, आपको अपना शहर का मोबाइल नंबर और पैन कार्ड, बैंक की जानकारी, ये सब आपको यहाँ पर डिटेल्स देनी होगी। इन सब बेसिक डिटेल्स को देने के बाद आप अगले पेज पर रजिस्ट्रेशन फीस पेज पर चले जाएंगे और वहां पर जाकर आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। मैं उसका भी आपको दिखा देता हूं कि कितने फीस है, वो भी आप देख सकते हैं। ये आप आपको कुछ इस तरीके की स्क्रीन वहां पर मिल जाएगी। जब आप रजिस्ट्रेशन के लिए जाएंगे तो तीन सौ चौवन रुपये की टोटल फीस यहाँ आपको देनी होगी। जब आप पे बटन पर क्लिक करेंगे तो वो आपको जो पेमेंट ऑप्शन है वो दिखा देगा, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से आपके पास स्क्रीन आएगी। ये आपको एक तरीके से चालान मिल जाएगा। चालान का ये ऑनलाइन पेमेंट आप करना चाहते हैं या चालान के थ्रू करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन पेमेंट पर सेलेक्ट करके पे बटन पर क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से कुछ ऑप्शन मिल जाएंगे जहाँ पर आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और जो भी माध्यम बाकी के हैं उनसे आप पेमेंट कर सकते हैं। नेट बैंकिंग है, कार्ड ऑप्शन है, दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। ये प्रक्रिया पूरी होने के बाद आपको वापस से इस पेज पर आना है और यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। जब आपके पास रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, आपका ईमेल एड्रेस और पासवर्ड आपको लॉगिन, उसके बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद फिर आपको जो आगे का प्रोसेस है वो भी मैं बता देता हूँ। लॉगिन करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, एक ईमेल आईडी पर, दोनों पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, तो तीन मिनट के लिए वैलिड होगा। उसके बाद आपको ओटीपी सबमिट करना है। ओटीपी जब आप सबमिट करेंगे उसके बाद अगर आप अपना जो पासवर्ड है उसे चेंज करना चाहते हैं, कोई नया पासवर्ड रखना चाहते हैं, तो वो आपको यहाँ पर एक तरीके का ऑप्शन दिया जाता है। जब आप लॉगिन कर लेंगे उसके बाद आपको सर्च आर एफ एक्स ये इसी तरीके का ऑप्शन ये यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसा मैंने आपको पहले पेज पर अभी भी दिखाया था, यहाँ पर अगर आ, मैं बात करूँ तो आर एफ एस ऑप्शन जो है इस तरीके से आपको आपके लॉगिन पोर्टल पर भी आर एफ एस ऑप्शन दिखाई देगा। साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलेगा, इवेंट नोटिस के डॉक्यूमेंट के नीचे आपको एक और ऑप्शन मिलेगा जो कि एक्सेप्ट टर्म एंड कंडीशन की, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं एक्सेप्ट टर्म एंड कंडीशन लिखा होगा। आपको जिस भी बिड में आपने पार्टिसिपेट करना है, जो भी बिड लाइव है आप उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, उस बिड में आप एक्सेप्ट टर्म एंड कंडीशन पर क्लिक करेंगे। एक्सेप्ट टर्म एंड कंडीशन पर आप क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपको यहाँ पर कुछ प्रोफाइल दिखाई देगा और जो भी आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर इस तरीके से आपको पूरा एक तरीके से दोबारा दिखाया जाएगा जिस चीज़ के लिए आप बिड लगा रहे हैं। और फिर उसके बाद आपके पास यहाँ पर जो अमाउंट है वो और उसके बाद आप पे कर सकते हैं जिस भी जिस भी आर एफ आई डी के लिए आप यहाँ पर बोली लगाएंगे उसके लिए आप यहाँ पर अमाउंट पे कर सकते हैं। और फिर उसी तरीके से वापस आपको चालान मिल जाएगा जैसे पहले आपने पेमेंट करी थी। ईएमडी जब आप सबमिट कर देंगे, यानी कि अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट जिसे हम बोलते हैं, जब आप वो सबमिट कर देंगे तो उसके बाद आपको बिड प्रिपरेशन पर जाना होगा, जहां से आपको एक तरीके से आपको एक तरीके से जो बोली है जो आप लगाना चाहते हैं वो यहाँ पर फिल ऑप्शन में आपको आप देख सकते हैं। फिल ऑप्शन में जाकर आपको जो भी बोली आप लगाना चाहते हैं वो आपको अमाउंट वहाँ पर डालना होगा। अब इस तरीके से आपको कुछ ऑप्शन मिल जाएगा। जो मिनिमम बिड प्राइस है उसके ऊपर आपने जो बिड प्राइस लगाना है, यानी कि जो सबसे लास्ट वाला कॉलम है बिड प्राइस यहाँ पर जो आपको देना है, और प्राइस डिफरेंस यहाँ पर आ जाएगा। ईएमडी तो 5% है जो आप ऑलरेडी दे चुके होंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इधर आपको लेफ्ट हैंड साइड पर डिस्क्रिप्शन प्रॉपर्टी का मिल जाएगा और राइट हैंड साइड पर आप अपना बिड प्राइस लगा देंगे। जिस जिस प्रॉपर्टी के लिए आप बिड प्राइस लगाना चाहते हैं वो लगा के आप सबमिट कर देंगे। सबमिट का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा। जब आपकी आ, अगर सबमिशन आपका कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको फाइनल सबमिशन पर जाने का ऑप्शन मिलेगा। फाइनल सबमिशन पर जब आप जाएंगे जो भी आपने कोटेड प्राइस रखा है प्रॉपर्टी का वो भी आपको दिखाएगा, यानी कि एक तरीके से आप पूरे का पूरा डिटेल दोबारा से चेक कर सकते हैं जो फाइनल फाइनल बिड आपने दी है। और उसके बाद आप फाइनल सबमिशन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको एक मैसेज मिलेगा। इस तरीके का आपका यहाँ पर मैसेज होगा, you have successfully submitted your bid from IP address date this, यानी कि आप जिस कंप्यूटर से करेंगे उसका आईपी एड्रेस आपको यहाँ पर मिल जाएगा और दिन की तारीख मिल जाएगी। ये तो बात हुई किस तरीके से आपने बिड सबमिट करी है। अब बात कर लेते हैं अगर आपको विड्रॉ करनी है तो आप अपने डैशबोर्ड पर इवेंट आईडी में जाकर फाइनल बिड सबमिशन टैग पर क्लिक करेंगे और क्लिक बिड विड्रॉल, यानी कि वहां से आप विड्रॉ कर सकते हैं आप बिड एक तरीके से। और इसके अलावा भी बाकी अगर आपके कोई सवाल हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ सकते हैं, मैं आपकी पूरी आ, सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। यहाँ पर कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि आपको अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट करना है तो Bidder registration से पहले आप ये देख लें कि अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट कितना है, आप उतना अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट करना भी चाहते हैं या नहीं। और दूसरा इसके अलावा ये प्रक्रिया ऑनलाइन है और बुधवार को इसके रिजल्ट मिलेंगे जैसा कि वेबसाइट पर बताया। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपके काम आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।